हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इटूब चैनल पर तो इस ओड़ों में आपको बताने वाले हैं कि अगर मोबाइल का कैमरा आन करने पर फ्लेश लाइट बंद हो जाता है तो कैसे 100% सही करें तो अगर आप चैनल पर पहली बार आयें दूडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो सबसे पहले आपको क्या करना है देखिए कैमरा को ओपन करना है ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ ओप्सन मिलेंगे तो आपको सबसे उपर एक ओप्सन मिलेगा देखिए इस प्रकार का यहाँ पर आप देख सकते हैं तो आपको इस पर क्लिक करना है या हो सकता है फलेस का ओप्सन हो तो उस पर भी आप क्लिक कर सकते हैं क्लिक करने के बाद यहां पर आपको कुछ option मिलेंगे जैसे की off हो गया, on हो गया, auto हो गया, fill light हो गया तो guys आप अगर यहां पर on पे क्लिक करेंगे या auto पे क्लिक करेंगे तो अपने यहां लाइट on होगी, flash light चालू होगा लेकिन अगर आप Fill Light पे क्लिक कर देंगे तो आपका Flash Light जो है On हो जाएगा कैमरा जैसे आप चालू करेंगे Flash Light जलने लगेगा चले हम आपको दिखाते हैं अभी देखिए बंद है लेकिन हम Fill Light पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Flash Light यहाँ पर चालू हो चुका है हम बैक आते हैं फिर से कैमरा को ओपन करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Flash Light चालू है तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं गाईस मैं आपको फिर से बता दूँ आपको उपर यहाँ पर एक Option मिलेगा Flash Light का या फिर इस परकार का आपको इस पर किलिक करना है और यहाँ पर Fill Light का Option है या फिर On Off का तो आपको इस पर किलिक कर देना है किलिक करने के बाद जब भी आप कैमरा को ओपन करेंगे चालू करेंगे तो Flash Light On रहेगा देखी यहाँ पर चालू है और यहाँ पर मैंने एक फोटो क्लिक किया यहाँ पर अब देशकते हैं फ्लेसलाइट चालू था उसी से फोटो यहाँ पर क्लिक हुआ है तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं काफी आसान है या फिर आप इतना करने के बाद अपने मोवाइल को एक बार स्विच ओफ पर के स्विच आउन करना या रिबूट या रिस्टार्ट करना तो अनेट परसेंट वाली प्रॉलम सही हो जाएगी तो आज करूं बस इतना ही वीडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थेंक यू